जान बची तो लाखों पाए, लौट के बुद्धू घर को आए। आज यही कहावत सही हो रही है श्रीलंका पर। अंत तक गौर से सुनिएगा पूरा केस, मज़ा आएगा आपको कि कैसे श्रीलंका की चीन ने लंका लगा दी। दरअसल, श्रीलंका में खेती के लिए खाद की ज़रूरत थी। पेट पर पट्टी बांधकर तो लंकावासी अब जी नहीं सकते। इसलिए श्रीलंका ने चीन को ऑर्डर दे दिया कि बढ़िया वाला मस्त ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भेज दो। चाइनीज़ शिपमेंट श्रीलंका के लिए लोड हो, इसके पहले श्रीलंका के वैज्ञानिकों ने चाइनीज़ फर्टिलाइज़र की दो दो बार टेस्टिंग की तो पता चला कि खाद में कीड़े हैं, प्रदूषित है वह। श्रीलंका को चाहिए खाद है, लेकिन चीन खाद के साथ कीड़े मकोड़े फ्री में दे रहा है। अब टेस्ट रिज़ल्ट देखकर श्रीलंका के रोंगटे खड़े हो गए। उसने चीन से मना किया कि भाई रहने तो दो, हमें नहीं चाहिए ऐसी खाद। लेकिन आपको तो पता है, चीन कहाँ मानने वाला था। उसने उल्टा श्रीलंका के साइंटिस्ट को खरी खोटी सुनाई और जले पर नमक मिर्ची छिड़कते हुए शिपमेंट भी रवाना कर दिया। अब वह शिपमेंट आ गया श्रीलंका। तो श्रीलंका इस उधेड़ बुन में लगा हुआ है कि अच्छे फंसे दोस्ती यारी के चक्कर में। चीन से आए शिपमेंट को वापस भेजे या क्या करे? वापस भेजे तो चीन लेगा नहीं। चाइनीज़ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को अगर अपने यहाँ उतार लिया तो वह और भी बड़ी टेंशन। अब सांप के मुँह में इस प्रकार फंस गई छचूंदर, ना उगलते बना, ना ही निगलते बना। उधर फ़सल को चाहिए ही चाहिए फर्टिलाइज़र है। वैसे भी श्रीलंका की मुश्किलें कोई कम नहीं है। और आप देख लीजिए चीन किस तरह जलती लंका में घी डाल रहा है। इस असमंजस में फंसे श्रीलंका को लग रहा है कि चीन से आए कंटामिनेटेड ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र से तो बाद में निपट लेंगे, लेकिन अभी पहले अपनी फ़सल के लिए खाद का जुगाड़ करना होगा। तो ले दे के श्रीलंका को याद आ गया भारत, और उसने भारत से हाथ जोड़कर प्रार्थना कर दी कि भाई जल्दी से जल्दी अपना nano urea भेज दो। हमने कई बार nano urea को कवर किया है। क्या कमाल की चीज़ बनाई है भारत ने। बोरी बोरी का कोई टेंशन नहीं, आधा लीटर की बोतल से ही काम चल जाता है। चूँकि यह हल्की है, इसलिए कुछ दिनों पहले भारत ने श्रीलंका को सीधा हवाई जहाज़ से पैंतालीस हज़ार लीटर nano urea भेज दिया था। लेकिन अब चूँकि श्रीलंका को चीन ने ऐन मौके पर धोखा दे दिया, इसलिए उसे अभी 21 लाख लीटर nano urea चाहिए और भारत अपनी जरूरत को मद्देनजर रखते हुए श्रीलंका की संकट में मदद कर रहा है। अब दोस्तों, वैसे मन तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम चीन जैसे दुष्ट देश तो है नहीं। श्रीलंका के लोग भूख से मरे तो वह भी हमें अच्छा नहीं लगेगा, भले ही वह हमें गाली दें, लेकिन है तो हमारे पड़ोसी भाई बहन ही। इसलिए मानवीयता को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार के द्वारा श्रीलंका को nano urea supply का हम समर्थन करते हैं। वैसे भी अब चूँकि श्रीलंका ने आधिकारिक रूप से प्रार्थना की है, इसलिए हमें उम्मीद है कि भविष्य में श्रीलंका इस पूरे घटनाक्रम को भूलेगा नहीं। वैसे भी हम तो नेकी करके दरिया में डाल रहे हैं।
तो दोस्तों, इसी बीच शेयर मार्केट में विदेशी निवेशकों की भारी बिकवाली के चलते तेज गिरावट आ रही है। आगामी सप्ताह रोचक होने वाला है। एक आत्मनिर्भर इन्वेस्टर के रूप में हम अच्छा माल सस्ते दाम पर खरीदने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं। जैसे ही चार्ट पर मजबूती का संकेत मिलेगा, हमारे सभी आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स माल बटोरना चालू कर देंगे। विदेशी निवेशकों से भी पहले ऊपर महँगा माल बेचा ही इसलिए था ताकि नीचे सस्ते में माल उठा सकें। अब छह सात महीनों बाद आ रहा है ऐसा मौका तो चौका लगाना ही पड़ेगा। यदि आप इस सुनहरे मौके को भुनाना चाहते हैं तो तुरंत आ जाएँ हमारे आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में, जिसके बारे में समस्त जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर जरूर क्लिक कीजिए।